नमस्कार, Aaj Ki Khabar में आपका स्वागत है। मैं हूं दिवाकर मिश्रा। भारत के लिए आज ऐतिहासिक दिन है। भारत ने आज पर्यटन के क्षेत्र में एक नया इतिहास रच दिया। पर्यटन के क्षेत्र में भारत ने एक नया पन्ना जोड़ दिया है। आज दुनिया के सबसे लंबे, सबसे बड़े cruise, river cruise MV Ganga Vilas को पानी में औपचारिक रूप से उतार दिया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र वाराणसी में आज दुनिया के सबसे लंबे रिवर क्रूज एमवी गंगा विलास को पानी में उतार दिया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इसको हरी झंडी दिखाई और अब ये पर्यटकों को जल मार्ग से यात्रा कराने के लिए तैयार है। आज का दिन ऐतिहासिक इसलिए है कि इन सब चीजों की कभी हम कल्पना भी कर, नहीं करते थे। हमें लगता था ये सब चीजें सिर्फ विदेश के लोग ही कर सकते हैं, बड़ी कंट्रीज ही कर सकती हैं। जल मार्ग से यात्रा की कल्पना नरेंद्र मोदी ने अपने प्रधानमंत्री बनते ही की थी और इसके लिए काम उन्होंने तभी से शुरू कर दिया था। आज ये मूर्त रूप ले रहा है। भारत की विकास यात्रा में ये एक मील का पत्थर साबित होगा। खास बात यह है कि ये क्रूज बांग्लादेश से भारत के संबंधों को और मजबूत करेगा, क्योंकि ये बांग्लादेश होकर के जाएगा। आज का दिन वास्तव में भारतीयों के लिए खुशी का दिन है। भारत की सांस्कृतिक धरोहर, भारत की समृद्ध विरासत, इसको समेटेगा ये क्रूज। अगर इस क्रूज से संबंधित कुछ बातों पे हम ध्यान दें तो एमवी गंगा विलास 51 दिनों की यात्रा पूरी करेगा और भारत के 5 राज्यों, बांग्लादेश के कुछ हिस्सों से होकर 3200 किलोमीटर की यात्रा करेगा। यह उत्तर प्रदेश के वाराणसी से आज अपनी यात्रा शुरू की है इसने और बांग्लादेश होते हुए यह असम के डिब्रूगढ़ पहुंचेगा 51 दिनों में।
अब इस जहाज की आप खासियत समझ लीजिए कि यह जहाज कितना खास है और कितनी सुविधाओं से लैस है। जिन सुविधाओं की कल्पना कभी हम विदेशी जहाजों में, विदेशी क्रूज में करते थे, वो स्वप्न आज भारत में साकार हो रहा है और इसीलिए यह ऐतिहासिक दिन है। अब इसकी खासियत हम अगर आपको बताएं तो ये तीन डेक वाला ये जहाज है, बासठ मीटर लंबा और बारह मीटर चौड़ा है। ये राष्ट्रीय जलमार्ग एक को जोड़ने के अलावा, और ये राष्ट्रीय जलमार्ग में कौन-कौन सी नदियां आती हैं, ब्रह्मपुत्र, गंगा और राष्ट्रीय जलमार्ग दो भी इसमें शामिल है। यह क्रूज 27 नदी प्रणालियों को पार करेगा। इसमें सभी लग्जरी सुविधा जिसकी हम कल्पना करते हैं अपने टूरिज्म के समय में, जिसकी हम कल्पना करते हैं, वो सभी लग्जरी सुविधाएं इसमें मौजूद हैं। 36 पर्यटकों की क्षमता इस क्रूज में है और इसमें 18 सुइट हैं। इस सुइट्स के सुखदायक अंदरूनी भाग हैं जिसमें फ्रेंच बालकनी, एलईडी टीवी, तिजोरियां, स्मोक डिटेक्टर और कन्वर्टेबल बेड जैसी कई सुविधाओं से यह सुसज्जित है। मेनी मोर। क्रूज शिप में मुख्य डेक पर एक 40 मीटर का रेस्टोरेंट भी है जिसमें एक स्पा, एक सनडेक भी है। इसके ऊपरी डेक में एक बार है, बार के शौकीनों के लिए है ये। इस जहाज में जिम और पुस्तकालय की भी व्यवस्था है। इसके अलावा यात्री इसमें सनबाथ भी ले सकते हैं क्योंकि इसमें रूफ टॉप पर सनबाथ की भी सुविधा दी गई है। अब आप सोचिए, इन सब सुविधाओं की कल्पना क्या पहले हम भारत के अंदर कर सकते थे कि ऐसा क्रूज भी भारत में बनाया जा सकता है और अब भारत में चलाया जा सकता है? शायद नहीं। खास बात यह भी है कि इस क्रूज में चालीस हजार लीटर का तेल टैंक बनाया गया है, लगाया गया है, जिसमें एक महीने से भी ज्यादा समय तक इसमें क्रूज में तेल की कमी नहीं होगी। यानी ईंधन की कमी की वजह से यह क्रूज कहीं रुकेगा नहीं। अब आप सोचेंगे कि यह भारत की सांस्कृतिक धरोहर को कैसे समेटेगा। यह जहां जहां से भी गुजरेगा, यह क्रूज जहां जहां से भी गुजरेगा, पर्यटकों को, पर्यटकों को उस स्थान की जो विरासत होगी, जो सांस्कृतिक धरोहर होगी, जो मुख्य स्थान होंगे, उसका ये दर्शन कराएगा।
विश्व धरोहर स्थल, जितने राष्ट्रीय उद्यान, नदी घाट, ये इसके साथ अब जगह कौन कौन सी होगी ये भी आप जान लीजिए। बिहार में पटना, झारखंड में साहेबगंज, पश्चिम बंगाल में कोलकाता, बांग्लादेश में ढाका और असम के गुवाहाटी गुवाहाटी जैसे प्रमुख शहरों सहित 50 पर्यटन स्थलों की यात्रा के साथ इक्यावन दिनों में यह शिप, यह क्रूज ढाका से गुवाहाटी फिर कांजीरंगा होते हुए डिब्रूगढ़ पहुंचेगा। अब आप इसमें यात्रा करने वालों की सुखद कल्पना को आप सोच सकते हैं। अब ये जो आज इसमें पहली यात्रा इस क्रूज की शुरू हो रही है, उसमें स्विट्जरलैंड और जर्मनी के 32 पर्यटक यात्रा कर रहे हैं फिलहाल। इसके अलावा चालक दल के भी 40 लोग इसमें मौजूद हैं। इस क्रूज में 36 पर्यटक स्थल, जैसा मैंने बताया आपसे कि 36 पर्यटकों के साथ जितने क्रू मेंबर भी होंगे वो आराम से यात्रा कर सकते हैं। अब इसमें, इस क्रूज में पर्यावरण का भी पूरा ध्यान रखा गया है, प्रदूषण का भी पूरा ध्यान रखा गया है। इस क्रूज में इसीलिए एसटीपी प्लांट लगाया गया है। इसकी वजह से ये गंगा सहित जितनी भी नदियों से होकर गुजरेगा वो प्रदूषित नहीं होंगी। दुनिया के इस, अब ये जो दुनिया का ये सबसे बड़ी बात ये, ये भारत का नहीं, ये पूरी दुनिया का सबसे लंबा रिवर क्रूज है। अब बात सबसे बड़ी आती है कि इस क्रूज पर घूमने का, इस क्रूज पर यात्रा करने का, पर्यटन की सुविधा लेने का खर्च कितना आएगा, तो उस पर भी एक नजर आप डाल लीजिए। इस पर एक दिन का खर्च लगभग चौबीस हजार छह सौ बानवे रुपए, करीब तीन सौ डॉलर का खर्च आएगा। इस तरह से अगर इक्यावन दिनों की यात्रा को हम जोड़ें तो यह खर्च पंद्रह हजार तीन सौ डॉलर यानी कि लगभग बारह लाख चौबीस हजार रुपए का खर्च इसमें आएगा। अब पानी पर जो सफर हो रहा है भारत में, इस पर जरा पुरानी आंकड़ों पर निगाह डालते हैं। ये देश में 111 जलमार्ग हैं इस वक्त, जिसमें पांच पुराने जलमार्ग थे और 106 नए जलमार्ग बनाए गए हैं। बीस हजार दो सौ पचहत्तर किलोमीटर का यह जलमार्ग 24 राज्यों में फैला है।
और ये 10.87 करोड़ टन कार्गो की ढुलाई करता है। जल मार्ग से जो माल की आवाजाही होती है वो 2013-14 में 1.88 करोड़ टन थी, जो 2021-22 में बढ़कर 10,087 करोड़ टन पहुंच चुकी है। एक बात हम आपको और बताना चाहते हैं कि जो ये माल ढुलाई का खर्च है ये जल मार्ग से सबसे सस्ता पड़ता है। इसकी तुलना अगर आप करते हैं तो सड़क से माल ढुलाई का खर्च एक टन पे प्रति किलोमीटर छियानवे पैसा पड़ता है। रेल से यह खर्च 50 पैसा पड़ता है, जबकि जल मार्ग से कुल 35 पैसा पड़ता है। अब आप इस क्रूज का खर्च तो जान ही चुके हैं। आप सोचते होंगे कि इस खर्च, इस क्रूज को बुक कौन कराएगा, क्योंकि 12-15 लाख रुपया खर्च करना भारत के सामान्य व्यक्ति के लिए तो बहुत आसान नहीं है। लेकिन फिर भी अगर मैं आपको बताऊं कि यह क्रूज अगले दो वर्ष के लिए पूरी तरह से बुक है, तो आपको आश्चर्य होगा कि भारत में लोगों की पेइंग कैपेसिटी कितना बढ़ चुकी है। यह भारत की समृद्धता को भी दर्शाता है कि यह क्रूज, इसके संयोजकों ने यह बात बताई, जो इसको चलाने वाले लोग हैं वो इस बात को बताए कि यह क्रूज दो वर्षों के लिए पूरी तरह से बुक है। यानी कि अगर आप आज चाहें तो आज आपको इस क्रूज में घूमने का मौका नहीं मिलेगा, दो वर्ष तक आपको इंतजार करना पड़ेगा। आपकी जानकारी के लिए यह भी मैं बता दूं कि ये अंतारा लग्जरी रिवर क्रूजेज इसका जो है ये वेबसाइट है, इससे आप इस क्रूज पे Booking करा सकते हैं। अब आज की ये खबर को सुन करके, आज के इस रिपोर्ट को देख करके आपको जरूर अच्छा महसूस हो रहा होगा कि भारत ये नया भारत है जो अपनी विकास यात्रा को तेजी से आगे बढ़ा रहा है। आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों के देख, लिए देखते रहिए AajKiKhabar.